साथ श्री अकाल जी सावनूं आई पी सी दे यूटूब चैनल उते तो हड़ा बहुत बहुत स्वागत हैं मेरा नाम बलराज सिंग ते असी आई पीची दे इस यूटूब चैनल उपर स्टार्ट करी है पनजाब जी के दी एक सीरिस ते कल उस सीरिस दा पहला लेक्चर सी जी जिस दे विच आसी पनजाब दे नाल जान पशान करनी शुरू करी सी लास्ट लेक्चर दे विच आसी नाम ते इंट्रोड़क्शन देती गई है उसनों राइट डाउन कर लें अब दे नोट्स दे वेच ते अज जैसी उस लेक्चर दो ही अगे कॉंटीनू करांगे तान जी तक कल दे लेक्चर दे वेच जो असी नाम पढ़े सी ओ नाम केड़े केड़े सी असी छे नाम डिसकस किते सी कल दे लेक्चर दे वेच सब्त सिंदू ब्रह्म वर्त ब्रह्म वर्त ब्रह्मा दा लेंड हाफ्ता हिंदवा हाफ्ता हिंदवा पर्शन नाम आया सी है का वहिक पाननी ने जो नाम दितवा सी, पेंटा प्रामिया, पेंटा प्रॉटामिया जो युनानिया ने नाम दितवा सी ते लास्ट पढ़े या सी पंच नाद, जो की साधे पुराणा अते एपिक गातामा, रमायन ते महापार्त देवे चुन- एहे छे नाम कल असी डिसकस की तेजसी जी आज जैसी अगे कंटिन्यू कर रहे हैं साधे इसे लेक्चर में ताजी कल छे नाम पढ़नतों बाद अज जो साधा सात्मा नाम है ओहो पंजाब दा प्या किसे समें टक परदेश टक परदेश पंजाबी देवेचे थे कोगिए आब बाईल अंगूल पाद रहे हैं टक परदेश एहे जो नाम पर रहे है इहें किसे समें एक कबीला रहन्दा सी टक की टक कबीला जा टक की कबीले दे करके टक कबीला जा टक कबीले देन करके साड़े पंजाब दा एह नाम पे आ टक परदेश तप उच्छा जावे टक की सी तटक की एक कबीला सी दा ट्राइब इन दा पंजाब दा ट्राइब इन पंजाब पंजाब दे विच मिलन वाला एक कबीला सी टक की उस दे नाम पे टक परदेश, टककी नू ही हून सैंग, सड़े पारता है second Chinese traveler ने, second Chinese traveler, दूसरे चीनी यत्री, दूसरे चीनी यत्री हून सैंग ने अब दी लिखतां दे वेच, इस टककी दे करके, इस टककी कभी ले दे करके, साधे पंजाब नो की किया से किया से किया ठीक है जी दा किंगडम आफ से किया ता हिउन सैंग ने साधे पंजाब नो नाम दिता से किया से किया ता इहे नाम किस दे दोरा दिता गया इहे नाम दिता गया साइकिंड चैनिस ट्रैवलर जिस दा नाम किया जी हिउन सेंग हिउन सेंग एहे हर्ष वर्दन दे टाइम हर्ष वर्दन दे टाइम आया सी गा राजा हर्ष वर्दन राजा हर्ष वर्दन दे समेते हिउन सेंग इंडिया आया सी ता ये नाम सी टक पर दे साड़े पंजाब दा किसे टाइम जिस टाइम ते हो एक टक की नाम दा कभीला रहन दा सी इस टक की नाम दे कभीले करके ही हून सैंग जो दूसरा चीनी जातरी पार ताया सी उसने साड़े पंजाब नो से किया के हा सी और दूसरे चीनी जात्री दा जिकर होया था कई बार पेपर वेच पहला चीनी जात्री भी पुछलिया जानता है पहला चीनी जात्री फर्स्ट चाइनीज ट्रैवलर फर्स्ट चाइनीज ट्रैवलर एमें की नाल नाल लेख दे होए सेम चीज बोलनी पहन दिया है ताम बार बार रपीट होना जी फर्स्ट चाइनी ट्रैवलर ओ काउन सी जी फा हियान फा हियान ए पहला चीज नी जातरी सी जो पारता आया सी ते किस दे टाइम राजा चंदर गुप्त और बच्यों मोरिया ना कह देओ चंदर गुप्त मोरिया नी सी चंदर गुप्त दूसरा सी जिसनों इतिहास देवेच चंदर गुप्त विकरम अदित्या भी कहन दे रे गुप्ता बांशदा है राजा सी गा चंदर गुप्त दूसरा जैदा दूसरा नाम की सी चंदरगुप्त विक्रम अधित्या चंदरगुप्त विक्रम अधित्या ता उस दे करके उस दे टाइम दे वेचे आया सी फाहयान पहला चीनी जातरी ते जुज़ा जो पारता है ऐसी उसी हुईन सैंग ते इसने साधे देश पंजाब नो सेकिया के हासी टक की कभीले दे करके दा किंगडम आउस सेकिया ठीक जी ता टक परदेश अगला नाम पहासी आज दे टैम अगर पंजाब दे वेचे गाल करिये ता कभीले विगर रहता है नी ता एक कोशन होदा है ऐसी स्ट दे उपर स्ट शडूल कास्ट अनसूचित जाती है स्ट शडूल्ड ट्राइब अनसूचित जान जाती है ऐसी होगी तुसी पढ़या होगा वैदिक काल दे टाइम हिंदू समाज दे वेचे चार जाता मणा यागी याँ शुरुवाती वैदिक काल दे वेचे काम दे अधा आरते बाद वाले वैदिक काल दे वेचे ओही काम दे अधा अरते उत्ते नूँ हैरेटरी कार देता गया जाने की जडम दे अधा आरते कार देता गया केडियां केडियां ब्रह्मन शत्रिय वैश ते सुदर ता अगु जेडी शुदर कम्यून्टी सी उतना बहुत ज्यादा बुरा वहवार किता जान लाग पया ते उसनों ही एक हाई स्टेंडर देन देली उधे लेवली होड़नों उपर चकन देली डॉक्टर बियारम बेदकर जी ने सविदान देवेच ठीक है रिजर्वेशन करी ते एक खास नाम देता श्याइब ट्राइब श्याइब श्याइब इक रहिए जो कि साड़े खानी दीड़िदा शहराँ दे मैं लॉक्टर आट पैंदा शेइडर्वेच रहनदा है टीक है विलेज्य जिस एंड शैटीज दे वीच रहनदा है उनना आनों अम आपन ठीक है ऑनिसूचित जातियां केनिया ते अनसूचित जण जाती है जेड़ा दिलितपा इचारा साथे forest areas दे विच रहनदा है मतलब ओ एरिये जमें 36 गड़ मद्द प्रदेशाले area चेस्टी तान कोशन क्या होंदा है कि जो maximum सब्तों जादा सब्तों जादा SC population किते मिल दी है तब आंसर क्या होगा सब्तों जादा SC population पंजाब दे विच जी 8.9% SC population पंजाब दे विच मिलेगी ST दे विच अगर maximum देखिए तो ST दे विच maximum मद्द परदेश दे विच मिल दी है MP दे विच जोगी जंगली राका जादा है औरे एंड मिनिममम SC देखिए मिनिममम सब्तों कट तए मिल दे जी मिजौरम दे विच मिजौरम दे विच सब्तों कट SC community मिल दिया लगपग 0.03% दे आसपास SC community है थे ST minimum सब्तों मिल दे जी सोड़े पंजाब दे विच इस करके ही पंजाब दे विच कोई भी ST reservation नी हैगी पंजाब दे विच जंगली लगपग दे पता है ने कि आपने उरे जंगली खेतर जो है बहुत ज्यादा काट है जंगली खेतर दा साथे उरे सिर्फ किना के मिल दा 6.1 प्रतीशत दे लगपग मिल दा 6.1 ता इसे हिसाब नाल साथे उरे ठीका जी इनने ST community नहीं मिल दी मतलब साथे ता उरे 0 ही है साथे उरे कोई भी reservation नहीं है कि ST दी ऐसी reservation जरूर है ता ऐसी जो दिलित्वपा इचादा पिंड़ना दे शहरां चा रहन दा वो ऐसी ने जो forest वगएर आले एरिये जिमें माद़प्रदेश आले यह बहुत जंगल ने उनना एरिया दे विच उनना जंगलां दे पिंड़ने उनना विच रहन आले उन लोका नू जब उन दे विच जो छोटी विचारे जाती दे विच समझे जान दे ने उनना लोका नो sd के आगया ठेक होण एक community दी गालां दी है पंजाब दे विच पेपरां दे विच पुछा है नदा जिनों कहँदे ने बिषणोई community बिषणोई community बिषणोई community बिषणोई शमाज बिश्नोई कम्यूटी यह मेंली जो समाज है एसाठे किस आरे एरिये मिलता है अधे खुन उरत नीचे थो डूं ठीक है मैप देख रहा है राजस्थान एराजस्थान ते राजस्थान देना लाग रहे इस एरिये विच फजल का राजस्थान ते फजल के आले एरिये दे पंजाब दो विचे हे फजिल का वाले एरिय दो Bridget मेल दी ऑजिए फजडिएंग को सभगर बहुराइब लाके दो विच यह कम्यूटेर हुझ समें लिएगी वैसे है में लिन Comedy जो जादे मज्याओटी दो सी एकरी गई सी लगपग 1485 AD 1485 इस community न स्थापना किती गई किनद वारा ? गुरू जम्भेशवर द्वारे इस Initially ताभना किती गई जिन्हा नु जंबो जी भी किहा जान्दा है एनना नामी है गुरु जंबो जी जंबो जी तक गुरु जंबो जी जा उनना पूरा नाम है जी गुरु जंबेशवर जी इनने 1485 चोणा सो पचासी वीच विच्छ विश्नोई समाज़स दी स्थापना कीती थी एहे लगपग ल कवंजा तो पंद्रा सो छती तक एह ठीक ही रहे नेंगे इस दुनिया दे विच इस टाइम पीरिड दे विच विच ही 1485 विच इन्हा ने विश्णोई समाज दी स्थापना किती सी एह समाज थो नू पंजाव दे फजिल क्या डे एरिये विच ते मेली राजस्थान डे एरिय अगे वीडियों चाहे उठी पाउज ही ने विच ने विच नोई कम्यूनिती दे लही नत्ती सिदान्त सेट ड़्याक है नत्ती पृंसिपल्स ते करके एधन एकी बढ़िया यह तोड़ा जाए दिखकत दे रहे है ठीक है एन्ना नत्ती प्रिंसिपल्स दे करके इस नाम की इपिया बिशन ओ एपिया अगे भी होग डेटील ची दाख देयां इसनु रख लेओ जी अगे इसनु रफ करके नेक्स्ट चाल देयां ता इसनु वीडियों चाहे उरी पॉज करके आप दा राइड़ाउन कर लिए जा फिर इस दा स्क्रीन शोड के चलिए ता 29 प्रिंसीपल अगर तुसी खोल ओपन करके देखो कि नती ठीक है जी नती किस तो बन दा है बी प्लस नौ तो ता बीस नौई ता उरों की बढ़ेयां बिशनौई बढ़ेयां दूज्जा जो थियोरी मन नहीं यांदी है कि कई लोग आप दे आप उनू बिशनौई इस तरीक के नाल देने के विश्नोई है आप देने दे लिच्णोई के जह जबना कि फौलों कर देने व कॉलोर और ऑंफ यसिए विशन की है एहे पगवान वगवान विश्णू धा ठीक है नाम है इना दी लोकल पाशादेवेच विश्णू जी नो विशन कया जाँदнит टे विश्णू मंद्नदाद विश्णूई कया जाँद तब Ec observe नहीं नत्ती प्रिंसिपल्स तो भी 20 प्लस नाइन, बीस प्लस नो तो भी विशनोई बन गया, ते विशन, जो की विशनोई जी दा इना दी स्थानक पाशा दे वेच नाम है, उसनों मन्न अड़यन भी की कहा जन्दा है, विशनोई कहा जन्दा है, कलियर, हुन पेपर दे वेच की आउंदा है, पेपर दे वेच की एनना दा पवित्तर जानवर केड़ा है तब विश्णोई समाज़ दा पवित्तर जानवर है जी ब्लैक बक काला हिरन आझारोध मिलम नहीं परन किते में समय आटाके === नहीं आपके छेंश मुली और मेंसरा साल श्चुरी को अमप और संहे जाया उर्या पिस आड़ क्यों नू हो है Black Buck दे लिए मशहूर है उरे तोसी काला इहरन देख साक्धिए उप पेपर दे चुहन की पुछह यहांदर है जी कि जो जो काला हेरन है Black Buck है काला हेरन इस दा वग्यानिक नाम की है काला हेरन दा वग्यानिक नाम तक काला हिरन दा वग्यानिक नाम की है एंटी लोप एंटी लोप सर्वी कपरा एंटी लोप सर्वी कपरा एक काले हिरन दा वग्यानिक नाम है इस तो नेक्स्ट कोशन जो बलैक बक है काला हिरन बलैक बक एक केड़े केड़ी स्टेट दा स्टेट ऐनिमल है तब ब्लैक बक एक तब पंजाब दा ठीक है जी राज पशु है पंजाब दा राज पशु पंजाब दा राज पशु दूसरा हर्याना दा ठीक है जी हर्याना दूसरा हर्याने दा गदे भी राजस्थान नहीं लोना आंद्रा प्रदेश राजस्थान क्यों नहीं लोना क्योंकि राजस्थान था राज पशू है कैमल अज्ट बूता ओहो राज पशू है स्टेट अनिमल ब्लैक बक पंजाब हरे आना ते राज़ पशु है ब्लैक बक जो उट है कैमल जब होता है राजस्थान दा ठीक है जी राज़ पशु है राजस्थान दा ओके बच्चे तक कनफ्यूज नहीं होना तब ब्लैक बक बिछनोई समाज दा पुटर जानवर है के OMG अगर कोई परच पुछेकी राजस्थान दा राज़ पशु केड़ा है ता राजस्थान दा राज़ पशु केड़ा है जी कैमल उट बोता एईस दा राज़ पशु ता के कहने है अप मा जी camel नूँ the ship of desert मारुथल दा जहाज ते राजस्थान दे विच केडा मारुथल मिलदा है राजस्थान दे विच थार मारुथल मिलदा है थार मारुथल दे करके camel नूँ राजस्थान दा राजपशु कोशित किता गया है ठीक ता एसी गई इस दा next नाम सत्मा टक परदेश जो कि टकी कभी ले करके है नाम 85 तेहीं उन सेंग ने सेकिया भी कहा सी ता अगला नाम देखो जी कल मैं तो नूँ पुछ या सी कि साड़े इस खेतर नू पंजाब कदों कहा गया ता होना जी हुण साड़े खेतर नू इस नाम नाल जाने आगया पंजाब देना पंजाब पंज द्रयामा दी तर थी सवर्ग साड़े ले तब पंजाब नू पंजाब कहा गया पहली बार इस दा जिकर फर्स्ट टाइम जो हे मैंशन होया सी फर्स्ट टाइम मैंशन पहली वार जिकर इस दा पहली वार जिकर हुंदा जी दुनिया दे सबतों वद पैदल जातरा करनवाले इंसान दी किताब देविच दुनिया देविच सबतों जादा पैदल जातरा किसने कीती बच्चे कई गुरुणानक देव जी ने जिरूर किती है पर गुरुणानक देव जी डुनिया वेच्च दूसरे नमबर दे plac बटुदा पैपर दे वार जेकर है कि एवन बटूदा किस कंटरी तो आया सी ताहे मरोकों तो आया सी एवन बटुदा दी लिखी गई बुक जी दा नाम की है जी रहिला जी नाम की है रहिला बतूता जरहिला बतूता दी रहिला रहिला दा मतलब की हुँदा है बहुत पढ़ा हुआ तुस्यीं की ठीक है इबन बतूता ने एह किताब लिखी है रहिला इस दा मतलब की है जी इवन बतूता दवरा लेखी गई किताब दा मतलब की है रहीला दा मतलब हुंदा है जर्नी जर्नी यत्रा ता इवन बतूता दी यत्रा ता इह बुक सी रहीला रहीला बुक दे विच इह बुक दा नाम है जी रहीला रहीला बुकदे विच पहली वार मेंशन होया है शब्द पंजाब वैसे इस रहीला दा जड़ा ओरिजिनल नाम है वो बड़ा लंबा चोड़ा है इदा नाम की है तुफत अल अंजार फी गरीब अल अमसर वा अजाइब असफर द्वारे सुन लो तुफत अल अंजार फी गरीब अल अमसर वा अजाइब असफर मतलब की है इद्वन तुटा ने इस बुकदा नाम की हो रखे है क्योंकि इदा मतलब है कि उन लोगों के लिए एक उपहार उनना लोग का अंदे लिए एक तुफा है जो शहरों के आश्चरेओं और यात्रा के चमतकारों पर विचार करते है तक यह जी इस बुक उनना लोग का अंदे लिए एक बहुत सोना तुफा है इबन बतुता दवारा जो की गली-गली शहर शहर को मणा पसांद कार देने ते इस जर्णी दे जरान जो ननू नमे नमे एक्स्पीरियंस हुं देने उन्ना नू इंजवाय कार देने तो उन्ना देल यह बुकों ने लिखी सी पूरी वर्ड विच एक त्रिक के ना कुम के रहीला बुक रहीला इन्नू ताम नाम देता गया कोकि इन्न मतलब हुंदा है यात्रा इबन बतुता दी यात्रा ता रहीला इन्नू अपन सिंपल लेंगवेज विच नाम के दिन्या बुक दा ता इस बुक दे विच रहीला दे विच पहली बार मैंचन होया शब्द पंजाब मैंचनता हो गया लगपा के जिडिये पर सदीदी गल करिये एहे गल मैं कर रहे है चौदमी सदीदी चौदमी सदीदी मैं हे गल कर रहे है हुन पंजाब नू फरस्ट टाइम यूज किस ने किता फरस्ट टाइम इस शब्द नू यूज किस ने किता यूज ड़ा शब्द बरत्या गया टाइम लग सकता बच्चे बर अपर राम ना करांगे हर एक चीज समझाओं दे इह जियां चीजियां जिम्यार ही लग शब्द हो गया एदा मतलब की है इस बुक्त असल नाम की सी जो तुसी पिछे सोनेया होगा जो त्यानन हेड़फोन लागे सोनेयों की सी गा तुफत अल अंजार फी गरीब अल अ मसर वा अजाइब अल सफर बड़ा अच्छा या नाम है ता ता हुन पहली बार तको मैंशन था पहली बार इवन बतूता ने कर देता मरोको तो आया सी दुनियां था सब तो ज़्यादा पैदल जातरा करना लाए इंसान के इवन बतूता बगल में जूता जथे नू रात पेंदी हो थी सराने अधे ब शेरशा सूरी दे लिखी गई बुक तारीक तारीक ए शेरशा सूरी तारीक ए शेरशा सूरी इस बुक दे विच पहली बार शब्द जूत गिता गया पनजाब एह बुक 1580 दे विच लिखी गई सी इसनों लेखन वाले राइटर दा नाम सी अबास खान सरवानी अबास खान सरवानी इसने इस बुक करनों पहली बार लेखिया सी ते एदे विच जिकर करया सी पंजाब दा जिकर के में होया होन पंजाब दा इस दे विच जो शेर शा सूरी सी शेर सा सूरी सी उसनू Mention किता गया As पंजाब के शेर खान दे तौरते पंजाब दे जब पंजाब के शेर कान ता इस तरीके ने इस शावद आया पहली वार पंजाब ता इस वित शेर सा सूरी नू पंजाब के शेर खान मेंशन किता गया है तो इस तरीके नाल तो तारीके शेर शेर शूरी वेज पहली वार शब्द बरते आ गया पंजाब ते मेंशन पहली वार होया सी है इवन बतूता दी बुक रहीला दी वेज उन तक लिख लेजी बीडियो नो पहुस करके नो राईडाउन कर ले जी इस तो अगे ही करना जी पंजाब शब्द जो पंजाब शब्द सी इह फिर तो मैंशन होया अबल फैजल दी लिखी होई एन अकबरी अबुल फैजल दे लेखी होई बुक एने अकबरी दे विच भी इसनों मैंचन किता गया इह अकबर दे उपर लेखी गई बुक सी अबुल फैजल दे दोवारा अबुल फैजल दे दोवारा ठीक है जी अकबरी इने अकबरी मतलब अकवर दे उपर लिकी गिया जी इस एणे अकवरी दे विच भी पंजाब शबत नो यूज किता गै इस दे विच इसने मैंचन किता कि जो पंजाब है इहे दू तो प्रोवियनस दो परांता विच बंडिया होया है लहूर ते मुलताण लहौरते मुलतान अबुल-फैजल ने इस दा जेकर किता सी पंजाब दा कि यह लहौरते मुलतान दे वेच बंडिया होया है इस तो वाद अकवर तो वाद अकवर दा मुंडाया जहांगीर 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 ने भी पंजाब शब्दनू मैंशन किता जी सी जहांगीर दी कताब दा तुजक ए जहांगीरी तुजक ए जहांगीरी तुजक ए जहांगीरी जिसना मतलब की है मेमरीज ओफ जहांगीर मेमरीज ओफ जहांगीर तुजक ए जहांगीर दे विच भी पंजाब शब्द दिमू दर्शाया गया अबुल फैजल दी एने अकबरी दे विच भी पंजाब शाब अपना दर्शाया गया मैंशन किता गया ते यूद होया है पहली बार शेरशा सूरी दे वारे तारीख शेरशा सूरी वे जिस विच शेरशा सूरी नूँ पंजाब दा शेर खान कहा गया ठेक इस तरीके ना पहली बार इस शाब्द यूद होया सीगा पंजाब उस तो बाद ही समाभीतिया काफी कुछ अगे पंजाब ने देखिया ठेक जी मुगला या मुगला तो बाद पंजाब दे वेच सिखराजदी स्थापना हुंदी है तिश राजदी स्थापना दे वक्त जिननगे पंजाब नूँ एक ताक्तवर स्टेट बनाया एक ताक्तवर देश बनाया, स्टेट नी देश, एक पावरफुल कंट्री बनाया, ओ कौन सी गे, शेर पंजाब महराया, रंजीर सेंग, जिनना नू छोटे कददा निपोलियन भी कहा जांदा सी, छोटे कददा निपोलियन, क्योंकि उस शेर ने, सदे इस पंजाब नू लगप आता लू तो निचला इलाखा आ गागा जड़ा, ठीक हैसら जी हां आपाँ आहा इलाखा इलाखा इलाख आज रहा जड़ी लाईं यह इस तरीख के नड़, तो इस तो नीचला इलाखा ब्रिटिशर देन में ऐसी का ठीक हुजी दैक मैं उरे एक मिसल हूंदी सी फुल किया मिसल पुल किया मिसल और उपर ला सारा ऑगा आहा या उच्छोटा न ऩा साभ़ियो ते आस सारा थोड़न पाकिस्तान सारा हमाचल परदेश वे उप्रॉँ सारा जम्मु कमीर कि ते तक लदाक तक, तिब्बत तक तक दा सारा अलगा देख ठीक है जी, सोड़ा माज़ा दुआबा, हिमाचल पूरा पाकिस्तान, उद्रों अफगानिस्तान अफगानिस्तान उपर, जमू, लदाक, तिब्बत, तरजा कीज़ा सी, सरा ही एक की सिगा, सिक्ः, अम्पायर सीगा पूर्दा पूरा सिख राज सीगा किस ने स्थापत किता है महराजा रंजी सिंग ने इनने बड़े राज दे महराजा हुंदे होए भी महराजा अब दे आपनू महराजा नालों बद की बलोना चौँदे सीगे सिंग सहब बलाऊना ज्यादा पसांद कारदे सी कि लोग मेंनु सिंग सहब कहने महराया ना कहने माय इंडेया ना निहेगा उन्हाने कदे अब दा तक्त नहीं लाया कोई किसे तो देते नहीं बैठे हो तक्त दे वो एक अपनी कुर्सी उत्ते चौकडी मारके बेंदे हुंद हुंदे हुंदे सी उनने अब दी पग अब दी पशाक दे बेच कोई एक अपा कहती है कि कोई बेश कीमतिया चीज्जानी कदे चड़वाई या कि मेरी पाक दे बेच कोही नूर जुड़या होना चाहिए दा या कोश होना चाहिए दा कोश नहीं बड़ी सिंपल प्रसनेलि कि अपा व्राज करांगे पैसे तांक या महान नहीं बन सकते ता महाराजर अरण जी सिंघ ने जेदो इनना बड़डा सिख हम पकत्ता श्था पित कीता उस वक्त पंजाब्दा की नाम रखे तब महाराजर अरणी सिंघ जी ते टाइम पंजाब्दा नाम पया लहोर ठीका जी लहौर सुबा अपनी सास सदाकोर दी हलाशेरी ते लहौर यहां बलों किती गई बेंटी दे फाल्स रूप महरा रंजी सिंग ने लहौर जत्या सीगा पंगी में सलतूं लहोर ये तंग आगे सी पंगी में सलतों उनना ने आके रंजीर सिंग ते सदाकौर को रे बेंती किती कि सान नू अजाद करवाओ असी सोड़ी हल पकरांगे ते सदाकौर ने कहा सी की जिनने ज लहोर जतलेया उनने पंजाब जतलेया लहौर दे बिच राज करना मतलब पूरे पंजाब ते राज करना इनी जादा चड़त रख दा सी साड़ा लहौर है कहना जण जञजा जांदियां जे होंतियां लहौर नू का तो आखे चंडीगड़ गिड़ी मार दे सब कुछ लहोर दे विची रह गया ले गया सब कुछ है अज असी चंडीगड़ पर गये कि छोटे जे प्रांतली लड़ रहे हैं कि थे असी किन्ना बड़ा देश शट चुके हैं ता लहोर सुबा महाराजी सिंग नेस दा नाम लहोर सुबा ही क्यों रख्या चौंदे ता दे नाम गुज्रावाला भी राख सागदे सी क्योंकि जण में उत्थी होया सी महाराजी सिंग दा ता लहोर सुबा महाराजा रंजी सिंग दे समें नाम पे आजी महाराजा रंजीत स सेंग दे समय महाराजा रंजी सेंग जी दे टाइम थे थोड़े पंजाव नू अपने पंजाव नू लहौर सूबा केहा गया क्यों केहा गया एहीता पढ़ना क्या कि तेरा नुमंबर इस्तारां सो आसे को है कि लेंडरा सा फिर्फ लाव खताब लाग जाई झी टेरा नुमंबर स्तारा अस्य कि तैरा नुमंबरушки दो नमंबर 1780 पर ज्यादा तर जड़े अपने पेपरां चे डेट हो दिया वाहियां तेरा नमंबर 1780 विच महराया रंजीस सेंग जी ता जनम होंदा है बच्पन दा नाम रख्या यांदा बुद्ध सेंग बुद्ध सेंग क्यों रख्या जांदा है सारा कुछ महराया रंजीस सेंग दे बक्त पड़ांगे अजे आप अगर इनू डेटेल चे पड़न लागे बड़ा ता बहुत लंबा लेक्चर पगजूगा मैंनू पता तो नू पसांदा रहा तो पसांदा रहा ता लाइक जरूर करो यार पेछले लेक्चर नू सी लाइक आट गीता सुन रहे हो नू ता नू लाइक करो अब दोस्ता ना शेर करो ते बाद तो बाद चैनल सब्सक्राइब करवाओ कि पढ़न दे म सूब्च ना लू सुनना ता वैसे ही नौड़ज़ दे पक नू सुनने लो कई अप दे पुत्रा नू अपने पोत्ते आनू अपने पोत्ते आनू आ पड़़ज़़़़गे पड़़़ध्ज्च न जोग्य होई हो कि साध्डे-पंजाब नू किसी सामय क कि क्या जानदा सी होर ता चलो अपसी की जानना पशांदना साथे पंजाब रहे ही जान लोग ज्यादा जरूरी है तो तुसी यह तो पड़ दियो था यह चीज ना देखके पड़ आ करो यार एहे टॉपेक पेपर चाओ ना यह तौपेक पेपर चाओना यह नहीं होना पेप बाद लेके पढ़न लागे, नावलेज दे पखतों पढ़न लागे, पेपर वो पर ता बटते पाएने, बिना नींद ची जागे पेपर दे आया करें, पेपर क्लीर हो जानेगे, तब बच्पन विच नाम रख्या गया बुद्ध सेंग, बाद विच पिता जी नाम रखता र माताला नाम सी सर्दारनी राजकौर, जिनना नू माई मलवैन केंदे सीगे, क्योंकि साथे मालवे दी सीगे है, माई मलवैन, तै सर्दार महा सिंग ते सर्दारनी राजकौर देकर, 13 नमंबर 1780 नू एक बच्चा जानम लेंदा, जिसनू पहला ता बुद्ध सिंग नाम द जानदा पर बाद वेचे रंजी सिंग नाम रख जानदा, खोगे नादे पिता जी एक यंग जत्त के आया सी दे नाम देता रंजीर सिंग, बाकी 10 साल दी उमर पहली युद्ध लड़ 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 लड़े सी, पहली लड़ाई लड़े सी, तै जगा सी जि गुज्रावाडा, गुज्रावाडा दे वेचे जगा सी जी, पाकिस्तान दे विच्चा जी है, इस जगा ते जनम होया सी महराया रंजीर सिंग दा, महराया रंजीर सिंग तो इलावा एक होर फेमस परसनेलिटी दा जनम होया गुज्रावाडा वेचे जिनना दी बदौलत जिन्ना दी बदोलत शायद रंजी सिंग महराजा रंजी सिंग कहाए जिन्ना दी बदोलत इनना बड़ा सिख समराज बणया कौन? दुनिया दे सब्तो नंबर वन जर्नेल जनेसको दुवारा कोशित कीते गए सरदार हरी सिंग जि उपल जिन्ना अपड़ा की कहने हा नलवा नलवा नाम पर राजा नल तो राजा नल एक राजा सी मिथे हास दे बेचे लोग कतामा दे बेचे जिसने हाथ दे नाल बबबरशेर मारता थी एकल्ले हाथ नाल ने हत्थे हाथ नाल ओमें ही हरी सिंग ने भी कल्ले हाथ नाल शेर मारता सी इतकर करके नो बाग मार केंदे ने जा नलुआ केंदे ने हरी सिंग नलुआ जी दा जनम भी गुज्रावाडा दे विच ही होया सी गा ठेक जी और तक राइट डाउन कार लो अगे लेख दें रंजी सिंग जी दा जणम गुजरावाडा विच होया थे ना दी मिसल दा नाम की सी ना दी मिसल दा नाम सी शुकर चाकिया मिसल शुकर चाकिया मिसल इस मिसल देवेचे ना दा जणम होया सी शुक्र चाकिया मिसल देविच ठेक जी शुक्र चाकिया मिसल मेली रावी चनाव आले खेतर देविच राजकारदी सी रावी चनाव आले एरिये देविच इना दा खेतर सी गा शुक्र चाकिया मिसल हुण महाराय रंजी सिंग ने पंजाब नुलोह और सुबाग क्यों किया वैस्ता ने पहली जंग दास साल दी उमर ची लाड़ी सी पर इना दी जड़ी पहली फर्स्ट इंपोर्टेंट बैटल सी जंद की दी पहला महत पूर्ण युद्ध यो पहली महत पूर्ण जंग इना दे जीवन दी यो पहली महत पूर्ण जंग सी ओ लड़ी गई सी स्तारा सो नुड़े नमे दे विच जिस दे विच पंगी मिसल तों उस टैम दी सबतों ताक्तवर मिसल दे विच वेक सी पंगी मिसल इस तों र लहौर जितन तो बाद रंजी सिंग ने अठारा सो एक दे विच अब दी ताज पोशी करी ताज पोशी तो बाद एना दे नाम जिनार की लागया महराजा लागया ने ही लहौर निकी बना दे अपनी पॉली टीकल कैपिटल बना लिया ठीक जी पुली टीकल कैपिटल मतलव की राजनीतिक राजता ने बना लिया ता पुच्छाए महाराय रणजी सिंग दी राजनी थी के राजता ने केडी सी ता महाराय रणजी सिंग दी राजनी थी के राजता ने लहौर सी ता इस करके थुन दस्या की सदा का उन्हें महारंजी से नो कहा से की जिसने लहौर जितलिया उन्हें पंजाब जितलिया लहौर ते राज करना मतलब पंजाब ते राज करना ता करके ता इस करके इनने अपने पूरे खेतर दा नाम ही अपने पूरे समराज दा नाम ही की रख दिता लहौर सुबा रख दिता ता रंजी सिंग जी टाइम पे पंजाब दा नाम लहौर सुबा अठारा सो उन्ताली दे विच्च एक मंदपा की कटना हुंदी है अधरंग दे अटैक करके जो की केहा जानदा है अधरंग दा टैक सी उस अटैक करके रंजी सिंग जी दी की होयांदी है डेथ होयांदी है होया हम रंजी सिंगी दा कतल ही सी पर उसनों हादसा बनाया गया सी पढ़ां के रंजी सिंग जी देवे ले सारा कुछ डिटेल देवे ची ता उस कटना तो बाद एक तरीक के ना कहलो कि सिख राज़दा पतन शुरू हो गया रंजी सिंग जी दी मौत तो बाद अंग्रेज जाने जो संदियां हुएं सी अमरे सर दी संदिव गरा उनों तोड़ना शुरू कर देता उस सतल उस्तों पार आके ठीका जी इंट्रफेर करन लागे जिस दे कारन पहला एंगलो से खिजद हुंदा फिर दूसरा एंगलो से खि पंजाब बनाया आसि अंग्रेज कितों साव लेंदे ता अंग्रेज ने पंजाब नू संबाल लेंदे लें इस दीकी करी पहली वंड करी तब दस में नाम दे बिच पंजाब दी पहली वंड हुंदी है जिसनों तुसी किस नाम ना जान दें नौर्थ वेस्ट को प्रोवियंस उत्तर पच्मी सीमा परांथ पंजाब दाहे नाम पे आजी ब्रिटिश इस्ट इंडिया कमपनी दे टाइम ब्रिटिश इस्ट इंडिया कमपनी टाइम पे जावनों उत्तर पच्छ में सीमा परांथ किया गया नौर्थ वेस्ट फरंटियर प्रोवियंस किया गया कि में स्टेट डुरेक्शन देह साफ ना देखो था नॉर्थ ईस्ट सौथ वेस्ट जाने नॉर्था इस्ट्स त सौथा है इस्ट साफ वेस्ट सौथा अक्य जैसे नॉर्थ डेकर निदें, नॉर्थेस्ट आयस्थ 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 n selbst आयस्थ आयस्थ साउथееस्थ आयस्थ वेस्थ नॉर्थ वेस्थ न आ जी प्ध्न करके नाम स्कुंद्ध रिंच नाम की बैस्थ नॉर्थ वेस्थ है कि RJंत पाकिस्तान दे नाल अफगानिस्तान है ता अफगानिस्तान ता बापस के नाने लेले आसी पठान नाने जतले आसी गा अंगरेज जातू ता होनो पठान जेडी मुठ़पेड कारदे सीगे साड़े पंजाब दे विच ता ओक इस्तरू कारदे सीगे इस आले पंजाब दे थुरू खेबर दरे चो खेबर दर ता खेबर दरे नेडे होन करके पाकिस्तान आले एरियनों ही नने की बनाया नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोवियन्स बनाया उत्तर पच्छम दे विच पैंदा इंडिया दे हे नौर्थ वेस्ट एरिया दे विच पैंदा होन की धे उत्ते है सीमा धे उत्ते है फगानिस्तान पाकिस्तान धी सीमा धे या ता ओछो एरी जीडे की ना धी बौडरलाइन थे होन्डे सीगे ठीका जी मेंली शोड़े इस इंडिया धे विच एंटर होन तो पहला इस वाले जेड़ा आज जे इंडिया दा हिस्सा बनेया होया है इस इंडिया दे विच एंटर होन दे लही उनना नू इस एरिये चे होना पेंदा सिया पाकिस्तान अले चो इस करके एक ही बन गए एक तरीका दी boundary line बन गी ता frontier समने सी फ्रांट तेसी ता उत्तर पच्च मी उत्तर पच्चम दिशाच होन करके फ्रांट दे उपर होन करके की नाम पे आदा ओहो परांथ जेड़े की उत्तर पच्च मी दिशा दे विच फ्रांट दे उत्ते ने उननन किया गया उत्तर पच्च मी सीमा परांथ किया गया पंजाव दा इहे नाम पर उन्नी सो एक दे विच तब मतलब पंजाव दी पहली ओंड हो इसी फर्स्ट डवाईडेशन पहली ओंड उन्नी सो एक दे विच लॉड करजन दे द्वारा की ती जन्दी है लौड करजन दे दवारा पंजाब दी पहली वांड करी गई सी उन्नी सो एकदे वेच जीदे वेच नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोवियंस नू सेपरेट करदता गया सी अलग करदता गया सी किस्तों पंजाब तो नॉर्थ वेस्ट फरंटिर प्रोवियंस नू अलग करके पंजाब तो एक होर सूबा बनाता सीगा 11 परांता देवेच्वेक सी ज़ोड़ा देश अजाद होना सीगा उस टाइम ते 11 परांत सीगे सेंट्रल प्रोवियंस बिहार उनाइटड प्रोवियंस पंजाब नॉर्थ वेस्ट फरंटिर प्रोवियंस असाम, सिंध, बंगाल, बॉंबे, मदरास, उडिस्व इना 11 परांता वेच्वेक सी नॉर्थ वेस्ट फरंटिर प्रोवियंस ता 1901 वेच्वेक लॉड करजन ने पहली वांड करी सी पंजाब दी नौर्थ वेस्ट फृरंटियर प्रॉवियंस नू अलग किता सि पंजाब तो एग लाध वेस्ट कीनो हे इस्यांन डामघwirॆ जुना Smith दास्ता कुझ एग ता एक्टा एक वेस्ट फॉरंट दा ँशिस पयन यए इंडिया एंटर होन दे लई एहे इलाका विच्चाउंदा सीगा इस करके फ्रंटियर लाइन होगी तो फ्रंट ते पेंदे परांत ने के ता फ्रंट ते पेंडे परांत नो जेड़े की उत्तर पच्छमी दिशाचे नो नो की क्या गया नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर पहली डिवाइडेशन पंजाब दी होई सी उन्नी सो एक देवेच पहली कदम होई जी उन्नी सो एक देवेच लौड करजन ने की ती नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोवियंस नो अलाग की ता गया किस्तों पंजाब तो दूसरी वंड होई उन्नी सो ग्याराँ देवेच लौड हाडिंग ने की ती दिल्ली नौ सेपरेड की ता गया अलाग की ता गया किस्तों पंजाब तो दिल्ली नौ लाग की ता गया पंजाब तो हम दिल्ली कठी कदों होई सी ठारां सो सत्वन जादे विद्रो तो बाद इस पूरे लाखे दे एक कंट्रोल रख्थ दिल्ली नौ कठा करता सी पंजाब देवेच और उन्नी सो ग्याराँ देवेच मुगर जवपा मुसलिम्स न दिल्ली तो चलामा गये पूरी इस गबर्मेंट ता असी दिल्ली न उन्या था दिल्ली ले अनि डी कैपिटल ता ग्यादा पंजाब तो ता दूसरी वांट होई सी 1911 वेच पंजाब दीजी दिल्ली तो अलाग का आरके बनाया गय सी ती जी वांट होई 1967 नू लौड बैटन दे वक्त, इस्ट पंजाब जिन्हें तुसी कहने हो पूर्वी पंजाब एंड वेस्ट पंजाब जिसनों क्या है जान दै जी पंचमी पंजाब इस द दुझ्जा नाम है चड़दा पंजाब ते लेंदा पंजाब चड़दा ते लेंदा पंजाब दा कंसेप्ट इस करके है क्योंकि सूर्ज इस एस्ट वाले पंजाब वाले चड़दा है ते वेस्ट वाले पंजाब वाले लेंदा है इस करके इस्ट पंजाब नो चड़दा पंजाब केंदेने ते वेस्ट पंजाब नो लेंदा पंजाब क तिपाशा दे अधार ते इदे विच्चों हरे आना अते हिमाचल परदेश अलग कर देते गें ता चार बार वांड हुआ साड़े पंजाब दी 1901-1911-1970-1960 दे विच्च ता नेक्स्ट नाम देखो जी पंजाब दा ग्यारम उन साड़े पंजाब दा नाम पे आजी पूरव पंजाब पूरवी पंजाब जेनों इंग्रिश्च कहने हो इस्ट पंजाब उन्नी सो संताड़ी दे टाइम आफ्टर इंडेपैंडेंडेंडेंस भी लिख सागते हो अजादीतों बाद ता पूरवी पंजाब न उन दे लई एक कमिशन दी स्थावना किती गी पंजाब ब बॉंडरी कमिशन पंजाब सीमा कमिशन दी स्थावना किती गई ठीक है जी कदों करी गई बी जून उन्नी सो संताड़ी नू बी जून उन्नी सो संताड़ी नू पंजाब बॉंडरी कमिशन दी स्थावना हों दी है इसनू रेड कलिफ कमिशन भी किहा जा सकता है रेड कलि कमिशन कारण क्योंकि इस कमिशन दा जो चेर्मेंड सी इस कमिशन दा जो चेर्मेंड सी ओ काउंड सी सर साइरल रेड़ कलिफ सर साइर रेड़ कलिफ इस चेर्मेंड सी एहे कमिशन फाइब मेंबर कमिशन सी गा पांज मेंबरी कमिशन सी गई पांज मेंबरी पांज मेंबरी कमिशन सी गा सर साइर रेड़ कलिफ इस दे चेर्मेंड सी उस तो बाज जस्टिस तेजा सिंग जस्टिस दीन महम्मद जस्टिस दीन महम्मद जस्टिस महम्मद मुनीर ते आखरी जस्टिस मेहर चांद महाजन एहे इसदे मेंबर सी गए इना पंजाने मिलके पंजाब दूँ पूर्वी ते पच्छमी पंजाब विच बंड़ेया ते इसकमेशन दी जो नूँदी रिपोर्ट नूँ फोर्स विच लिया अंदा गया 16 अगास्त उनिसो संतारी नूँ तो 16 अगास्त उनिसो संतारी नूँ अफिशली अइनाूंस कर देता गया कि इदर ले पास्याला लेंदा पंजाब वाए पच्छमी पंजाब ते इदर ले पास्याला चडदा पंजाब या ते पूर्वी पंजाब इस तो बाद अश्धे टॉपिक दा लास्ट रिष है जी नमा पंजाब नमा पंजाब आखरी नाम साडे पंजाब दा जिन्हों तक पहाँ नमा पंजाब विचे पैपसु भी बढ़ा सी है पर पैपसु नूँ अब पैपसु वाले टॉपिक दे विचे पढ़ांगे उरे नी पढ़ा दे अगला नाम पे जी पंजाब दा न्यू पंजाब जिस नू कहन दे ने जी नमा पंजाब नमा पंजाब एहे नमा पंजाब बनेया अठारमी शोद अठारमी शोद उन्नी सो श्याट दे नाल कदों एक नमंबर उन्नी सो श्याट नू शोद नू इंगलिश वीच कहें दने अमेंडमेंट 18th Amendment 1966 नू एक नमंबर उन्नी सो श्याट नू पंजाब तों पंजाब तों हर्याणा आते हे माचल अलाग करके की बना आयांदा नमा पंजाब बना आयांदा हे माचल उस टाइम ते राज बान दे स्टेट बान दिया सोरी हर्याणा उस टाइम ते स्टेट बान दिया ते हे माचल उस टाइम ते यूटी बान दे इस तो बाद हिमाचल 25 जनवरी इस करके हर साल 25 जनवरी नू हमाचल दा स्टेट हुड डे मनाया जान दा हिमाचल दा स्टेट स्ताफना दिवस मनाया जान दा हि राज स्थापना दिवस हर साल मनाया जान दा हिमाचल 25 जनवरी नू हमाचल दे कर दो मनाया जान दा हिमाचल दिवस 15 अप्रेल नू हर साल मनाया जान दा हि कारण होगी 15 अप्रेल 1998 नू की होई सी जी इस्टेबिलिश्मेंट ओफ हमाचल होई सी जी हमाचल बसाया गया सी 15 अप्रेल 1998 नू एक तरीके ना समर कैपिटल दे तौरते पंडरी जवाहल ने दू दौरा ता जी इस कारके इसनू हमाचल दे मनाया जान दा हि होण पंजाब तो हरे आना ते हमाचल एमेही नी अलग होगे पंजाब तो हरे आना हमाचल अलग कारण दे लई भी एक कमिशन दी स्थाफना कीती गी जिसनू की कहा है पंजाब बॉंडरी कमिशन पंजाब बॉंडरी कमिशन उनी सो शाट दी स्थाफना कीती गई अपरेल उनी सो शाट नू इस दी स्थाफना हों दी है जी इस कमिशन नू शा कमिशन भी कहा जान दा है शा कमिशन भी कहा जान दा है शा कमिशन इसनू शा कमिशन भी कहा जान दा है कारण होगी इस दा जो चेर्मैन सी इस कमिशन दा जो चेर्मैन सी हो कौन सी जस्टिस जे सी शा जस्टिस जे सी शा एहे तिन मेंबरी कमिशन सी जी तिन मेंबर सी के इस दे जस्ट चेर्मेंट हो गया पहले दूसरे सी के एसदात तीसरे सी जी M M फिलिप्स ता इस कमिशन दी सपार्श उपर एक नममबर उनिसो शाट नू अठारमी शोद दे नाल पंजाब नू बंड़ देता जन्दा हर्याना आते हमाचल दे नाल ते एक रेंदा खुन्दा सोड़ा जो पंजाब है उसनू नमा पंजाब बना देता जन्दा पंजाब इसनू रखो तुसी आप देखो तो जदो पंजाब तो हर्याना ते हमाचल अला की ते गे सी उस वक्त साधे पंजाब नू ग्यारा जिले ते दो डिवीजना जेतियां कियां सी तो ग्यारा जिले ते दो डिवीजना मिलियां ते ओही 11 जिले अज तै ही हो चुक्के ने, तेही दोडवीजन अज पांज हो चुके ने ता पंजाब, पंजाब नों बहुत वार बंडण दी ट्राइ कीती गई, पंजाब नों बहुत वार दबन दी ट्राइ कीती गई कदे मनुखां दवारा ते कदे गुद्रत दवारा पर पंजाब ता पंजाब है यह हर बार खड़ा हो जानता है हर बार अपने पहले रूप नड़ो होर भी जादा निकर के सामने आउदा है पंजाब दे अजदे हलात जिमेने हड़ वगरा पा देख रहे है पंजाब ने इस दे बिच्चों भी उबर जाना कोई ज़्यादा मुश्किल ने ओनी साननू असीता देल दे रंगीन बन देयाँ खुशमजाज बन देयाँ वाईगरू दी मेरा साथ देते ता पंजाब दे आजदे हलाता दे नू देख दे होए किसे शायर ने बड़ा खूब लिखिया कि लंग जाना चड़के आए होए आवने लंग जाना चड़के आए होए आवने फिर हरी हो जाना तर्त पंजाब ने ता पंजाब किन्ने ही ऐसे हड किन्ने ही ऐसे तुफान देख चुक्या नाहे कदे खतम होया सीथा ना होवेगा बस अगर तो हाड़े देवाले कोई ऐसी सिचुएशन तो नो देखनों मिल दी है कि कोई हड मार जिनल प्रवावित हो गया है किसे दी कोई जॉब गएरा जाँ कोई खान पीन दी मुसे उतारी है ता तुसी बद चड़ के हल्प करो औ तो दसम पास्षा ने उस गुरु रामदास पास्षा ने अपने आप ही मेहर कर देनी है थे थोड़े का रुवी वारे नेरे कर देनी ता जी तम मिल देना नेक्स लेक्टर देवेच ता तक अपना त्यान रखो अपना बदो बद बदिया पड़ो टेंशन फरी होके पड़ डिप्रेशन वगरा कोई लोड नी है कि हर चीज़ा के समया उस समय दे अकॉर्डिंस होनों सब कुछ है मिल जोगा खोश रहो दे बाकी आप दे नाल देनों खोश रखो ता मिल देनी नेक्स लेक्टर देवेच ता तक रब राखा